हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे। प्यारे बच्चों, आज हम करेंगे क्लास सिक्स के इंग्लिश के लेसन नंबर एट को। इस लेसन का नाम है बच्चों The Elephant. तो ये एक पोएम है बच्चों, और यहाँ पर हम एक पिक्चर देख सकते हैं। इस पिक्चर में हमें एक हाथी दिख रहा है, ठीक, एलिफेंट दिख रहा है, और इसके ऊपर बैठे हुए कुछ बच्चे दिखाई दे रहे हैं और कुछ बच्चे इस साइड दिखाई दे रहे हैं। तो अब बच्चों हम इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं, इस पोएम के मीनिंग को समझते हैं। तो इसमें जो फर्स्ट स्टेंजा है वो है here comes the elephant swaying along with his cargo of children. यहाँ हाथी बच्चों के भार के साथ झूमता हुआ आता है। तो यहाँ पर बच्चों स्वयं का मीन्स है झूमना, और इस पोएम में हमने देखा था कि एक हाथी था, उसके ऊपर कुछ बच्चे बैठे हुए थे। तो वैसे कार्गो का मीन्स होता है जो जहाज पर जो सामान लादा जाता है उस सामान को हम कार्गो बोलते हैं, यानी भार को। यहाँ पर हाथी के ऊपर जो बच्चे बैठे हुए हैं उसको कार्गो के मीन्स से इन्होंने जोड़ा है। आगे देख लेते हैं। ऑल सिंगिंग अ सॉन्ग, सभी गीत गा रहे हैं, to the tinkle of laughter, हंसी की झनकार के साथ, मतलब हंसते हंसते सभी गीत गा रहे हैं। He goes on his way, वो अपने रास्ते जाता है। And his cargo of children have crowned him with may, और जो बच्चों का जो कार्गो है मतलब समूह है, वो हाथी को एक मे नाम के फूलों का एक क्राउन यानी ताज पहनाता है। ठीक, मैं एक बच्चों फूल है उसका ये ताज बनाते हैं बच्चे और उस हाथी को पहनाते हैं। तो यहाँ पर इसका स्टार लगा हुआ है, यहाँ पर इसका मीनिंग भी दिया है, हम देख सकते हैं। The white और pink flowers of hawthorn a bush, इसका मीनिंग होता है बच्चों नागफनी के सफ़ेद या गुलाबी फूल एक, और आ बुश का मीन होता है एक झाड़ी, मतलब नागफनी जो झाड़ी होती है जो कि रेगिस्तानी इलाकों में ज़्यादातर लगती है, उसमें जो सफ़ेद और गुलाबी फूल खिलते हैं उन्हें हम मे बोलते हैं। His legs are in leather and padded his toes, उसके पैर चमड़े से बने हैं और उसके पैरों की उंगलियां गद्देदार हैं। तो हमने देखा है कि जो हाथी है उसके पैर ऐसे लगते हैं जैसे कि चमड़े के बने हों और गद्देदार हों, यानी गद्दा भरा हो। जिस तरीके से एक तकिया होता है उसके अंदर रुई भरी होती है तो वो फूला फूला सा लगता है, इसी तरीके से उसके पैर भी फूले फूले से लगते हैं, ऐसा लगता है वो गद्दे से बने हुए हैं।
He can root up an oak. एक ओक का पेड़ होता है, वो उसे उखाड़ सकता है। जो हाथी है उसमें इतनी ताकत है, वो ओक नामक ट्री को उखाड़ सकता है। With a whisk of his nose. It means बच्चों, वह अपनी सूंड की एक झटके से ओक नामक ट्री को भी उखाड़ सकता है। With a wave of his trunk and a trunk of his chin he can pull down a house और पिक अप अ पिन। वह अपनी सूंड हिलाकर और अपनी ठुड्डी घुमाकर किसी घर को गिरा सकता है या पिन उठा सकता है। यानी यहाँ पे हाथी को इतना शक्तिशाली बताया है बच्चों, वो अपनी सूंड से एक पेड़ को उखाड़ सकता है जड़ सहित और किसी घर को भी गिरा सकता है। इतना ताकतवर उसे बताया है। Beneath his grey forehead a little eye peers. उसके भूरे माथे के बीच एक छोटी सी आँखें हैं, झांकती हैं। Of what is he is thinking between those wide ears. उन चौड़े कानों के बीच वह क्या सोच रहा है, इसका किसी को मालूम नहीं है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारी ये कविता कंप्लीट होती है। तो बच्चों, इसी के साथ हमारी ये पोएम कंप्लीट होती है। आई थिंक ये पोएम आपको पसंद आई होगी। यदि पोएम आपको पसंद आई है बच्चों, तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में।